Hello friend, welcome to my channel Drx Med। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे टॉप multivitamin syrup के बारे में। इस वीडियो में आपको बताऊंगा जो डॉक्टर द्वारा सबसे ज़्यादा मल्टीविटामिन प्रिस्क्राइब किया जाता है और आप किसी भी नियरेस्ट केमिस्ट शॉप या आप फार्मेसी से जाकर परचेस कर सकते हैं। तो मैं आपको एक एक करके बताऊंगा इसके कंपोजिशन, मतलब उस multivitamin में syrup में क्या होगा और उसको आपको कैसे लेना है, डोज और उसके यूजेस। तो वीडियो को एंड तक देखना और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों चलते हैं डायरेक्ट वीडियो की तरफ। जो हमारी ये Zincovit Syrup है, ये एपेक्स कंपनी द्वारा बनाई जाती है। ये एक टाइप की multivitamin syrup है जिसके अंदर हमारे डिफरेंट टाइप के मल्टीविटामिन्स होते हैं, मल्टी मिनरल्स होते हैं। ये क्या एक टाइप का हेल्थ सप्लीमेंट है। ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में सहायता देता है और तो और हमारी बॉडी को अच्छे रखने में बहुत ही सहायता करता है। इसका जो डोज है, कैसे इस्तेमाल करना है, 18 साल के व्यक्ति दिन में 2 बार ले सकते हैं, 10-10 ml सुबह और शाम, डॉक्टर की कंसल्ट से। और बच्चे को डॉक्टर से कंसल्ट करके ही देना चाहिए। 7 साल से ऊपर बच्चे 5 ml ले सकते हैं दिन में 2 बार खाना खाने के बाद। अब मैं आपको बताता हूँ R.B Tone Syrup के बारे में, जो कि मेडले कंपनी द्वारा बनाई जाती है। इसके जो कॉम्पोजिशन देखे गए तो इसमें हमारा आयरन होता है, विटामिन B12 जिसे हम मिथाइल कोबालामाइन भी कहते हैं, और फॉलिक एसिड होता है। ये भी Dexorange की ही तरह है। अगर किसी व्यक्ति में एनीमिया की प्रॉब्लम होती है, मतलब उसके बॉडी में अगर ब्लड बहुत ही कम है और किसी वजह से उसके ब्लड लॉस होता है, तो एनीमिया की कमी मतलब एनीमिया होने के चांसेस हो जाते हैं। और अगर आपके बॉडी में ब्लड बन भी नहीं रहा है तो आपका जो हीमोग्लोबिन है बहुत ही लो हो जाता है, तो उस समय डॉक्टर द्वारा दी जाती है R.B Tone Syrup को। अब आपको लेना कैसे है, इसका डोज क्या है। जो अडल्ट व्यक्ति है, जो 18 साल से ऊपर व्यक्ति है, वो दिन में 5 ml ले सकता है 2 बार खाना खाने के बाद, एक सुबह एक शाम को। और कोई बच्चा है 7 साल से ऊपर, वो भी दिन में 5 ml ले सकता है खाना खाने के बाद। लेकिन डॉक्टर से कंसल्ट करोगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। Cypon Syrup के बारे में अब मैं आपको बताता हूँ। जो इसके कॉम्पोजिशन देखें, साइप्रोहेप्टाडिन, सॉर्बिटॉल और ट्राइकोलिन होता है इसमें।
और जो इसके यूजेस है, अगर किसी व्यक्ति को भूख नहीं लगती, मतलब उसे भूख ही नहीं लगती, दिन में सही से खाता नहीं है, तो उस समय दी जाती है, जिससे जो उसकी भूख की क्षमता है वो बढ़ा देते हैं, मतलब इंक्रीज एपेटाइट। और ये भी देखा है, अगर किसी कोई कुपोषण होता है किसी को, उस समय मतलब कुपोषण का व्यक्ति होता है जिसे हम माल न्यूट्रिशन कहते हैं, उसे बहुत ही कम खाना खाता है, बहुत ही प्रॉब्लम होती है, खाना ही नहीं खाता है, तो उस समय भी दी जाते हैं। और ये भी देखा गया, अगर आपका वेट गेन नहीं हो पा रहा है, बिल्कुल भी नहीं हो पा रहा है, तो उस समय भी दी जाती है। और इसकी जो डोज है कि आपको कैसे इस्तेमाल करना है, अगर कोई 18 साल से ऊपर है वो दिन में 2 बार ले सकता है, सुबह और शाम खाना खाने के बाद। और जो छोटे बच्चे हैं 7 साल से ऊपर, वो दिन में 2 बार ले सकते हैं, लेकिन 2.5 ml। आप ये जब लेना स्टार्ट करोगे तो आपको धीरे धीरे भूख लगेगी। Aristozyme Syrup, ये भी हमारा बहुत ही बढ़िया syrup है और आपको ईज़िली किसी भी फार्मेसी या मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। इसको जो कॉम्पोजिशन देखे गए हैं, इसके अंदर पेप्सिन होता है, एग एल्बुमिन होता है और कुक स्टार्च होता है। इसके यूजेस देखें तो अगर आपके स्टमक में इनडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है तो उस समय दे सकते हैं, जिससे क्या है जो डाइजेशन बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और तो और कभी कभार देखते होगे कि आपको एसिडिटी, गैस बनने की ज़्यादा दिक्कत होती है, तो उस समय भी दे सकते हैं। और कभी कभार क्या होता है ना, जब गैस बनती है तो आपको जलन मचती है आपके सीने में, जिसे हम हार्ट बर्न कहते हैं, तो उसको भी मिनिमाइज़ करने में बहुत ही सहायता करता है। और जो इसका डोज है कि आपको कैसे इस्तेमाल करना है, Aristozyme Syrup लेने से पहले डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। ये आप दिन में 2 बार भी ले सकते हो, दिन में 1 बार भी ले सकते हो। जो 18 साल से ऊपर व्यक्ति है वो दिन में 5 ml 2 बार ले सकता है, खाना खाने के बाद और रात में सोने से पहले। और बच्चे हैं जो वो 2.5 ml ले सकते हैं दिन में 2 बार खाना खाने के बाद। Safi Syrup, ये भी हमारा एक टाइप का आयुर्वेदिक syrup है, हमदर्द का Safi Syrup. ये एक टाइप का नेचुरल ब्लड प्यूरीफायर है। अगर व्यक्ति को ब्लड में प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है ये ब्लड प्यूरीफायर, जिसे हम Safi कह रहे हैं। ये क्या होता है, कभी कभार देखते हो कि आपके फेस पे बहुत ही एक्ने हो जाते हैं, मतलब पिंपल्स हो जाते हैं, तो इसको रिड्यूस करने के लिए डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और कभी कभार होता है कि आपके ब्लड में प्रॉब्लम होती है तो उसकी वजह से आपको फीवर भी होने के चांसेस होते हैं, तो उसको भी ठीक करने में बहुत ही सहायता करता है। इसको लेते कैसे हैं, इस्तेमाल कैसे करते हैं? आप इसको दिन में 2 बार या दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। डॉक्टर आपको बता देगा कि आपको कैसे लेना है। आप दिन में 2 बार, जैसे लंच करने के मतलब मॉर्निंग में अगर आप ब्रेकफास्ट करते हैं तो उसके बाद ले सकते हैं, और रात में खाना खाने से पहले। और दिन में 3 बार ले सकते हो, मॉर्निंग में ले सकते हो, लंच में ले सकते हो और रात में सोने से पहले ले सकते हो। लेकिन डॉक्टर से सहायता से लोगे तो आपको वो अच्छे से एनालाइज करके बेस्ट रिजल्ट बता सकता है। Dexorange Syrup, जैसे कि आप देख रहे हो Dexorange Syrup, अगर किसी व्यक्ति को एनीमिया की प्रॉब्लम हो रही है, मतलब उसके बॉडी से ज़्यादा ही ब्लड लॉस हो जाता है, मतलब उसके बॉडी में ब्लड है ही नहीं, तो उसे एनीमिया की प्रॉब्लम हो सकती है। और तो और ये भी देखा गया है, अगर आपका ब्लड बॉडी में नहीं होता है तो हीमोग्लोबिन जो होता है वो भी बहुत ही कम हो जाता है आपके बॉडी में, तो लो हीमोग्लोबिन हो जाता है, जिसकी वजह से आपको वीकनेस सी प्रॉब्लम होगी, थकान सी लगेगी। तो ये सबको ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा दी जाती है Dexorange Syrup. इसके जो कॉम्पोजिशन देखे गए हैं, इसके अंदर फेरिक अमोनियम सिट्रेट होता है, साइनाकोबालामाइन जिसे हम विटामिन B12 भी कहते हैं, और फॉलिक एसिड भी होता है, आयरन भी होता है। इसका डोज अगर मैं बताऊं आपको कैसे इस्तेमाल करना है, आप इसको दिन में 2 बार भी ले सकते हो, दिन में 1 बार भी ले सकते हो। डिपेंड करता है कि आपको कितनी प्रॉब्लम हो रखी है और डॉक्टर आपको कैसे सजेस्ट करता है। जो बड़े व्यक्ति है 18 साल से, वो 5 ml ले सकते हैं दिन में 2 बार, और जो बच्चे हैं 7 साल से ऊपर, वो भी 5 ml ले सकते हैं दिन में 2 बार। लेकिन डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। Neeri Syrup, Neeri Syrup भी हमारा एक टाइप का आयुर्वेदिक सिरप है। ये क्या करता है, अगर किसी व्यक्ति को किडनी स्टोन, मतलब उसके किडनी में स्टोन हो जाता है, तो उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा दी जाती है Neeri Syrup. और ये भी देखा गया, अगर किसी को UTI मतलब यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है, तो उस समय भी डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है Neeri Syrup. ये क्या करता है, जो भी आपको कभी कभार होता है कि आपको जलन मचता है, जैसे कभी यूरिनेशन करते हैं तो उस समय अगर आपको जलन मच रहा है बहुत ही ज़्यादा, हद से ज़्यादा, तो आपको यूटीआई की प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसको भी ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा दी जाती है Neeri Syrup. और ये भी देखा है, अगर आपको किडनी की कोई डिजीज़ हो रही है तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसको भी ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा दी जाती है Neeri Syrup. अब आपको इस्तेमाल कैसे करना है, जैसे कि मैं बोलता हूँ कोई भी मेडिसिन या मेडिसिन से रिलेटेड कुछ भी हो, डॉक्टर की सहायता से लोगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये आप दिन में, अगर कोई अडल्ट व्यक्ति है 18 साल से ऊपर है, तो दिन में 10 ml ले सकता है, खाना खाने के बाद सुबह और शाम को, लेकिन डॉक्टर से एडवाइस ज़रूर लेना। और अगर किसी बच्चे को इन केस प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। लेकिन अगर कोई बच्चा है जो 7 साल से ऊपर है तो वो 5 ml ले सकता है दिन में 2 बार। तो यही है नीरी का। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, Digene syrup आपको ऑलमोस्ट किसी भी फार्मेसी या आपको केमिस्ट शॉप पर ईजिली से आपको मिल जाएगी। जो Digene syrup है, इसके अंदर हमारा जो कॉम्पोजिशन देखा जाता है, इसके अंदर हमारा अमोनियम हाइड्रोक्साइड होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम, ये सारे कॉम्पोजिशन होता है एक Digene syrup में। और जो इसके यूजेस देखे गए हैं, अगर किसी को स्टमक अल्सर हो जाता है, मतलब उसके पेट में अल्सर हो जाता है जिसकी वजह से उसको जलन मचती है, कभी कभार दर्द भी होता है, तो उस समय डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और अगर उसके गैस एंड एसिडिटी बन जा रही है और खट्टी खट्टी डकारें आ रही हैं, तो उसको ठीक करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और इनडाइजेशन, कभी कभार क्या होता है कि डाइजेशन में प्रॉब्लम होती है, अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है, खट्टी खट्टी डकारें आ जाती है और एसिडिटी होने के चांसेस होते हैं, तो उसको भी ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है Digene. Liv 52 भी आती है और Liv 52 DS भी आती है। इस वीडियो में सिर्फ मैं आपको Liv 52 syrup के बारे में बताऊंगा, इसके क्या यूजेस हैं और इसको कैसे लेते हैं। Liv 52 हमारा एक टाइप का आयुर्वेदिक syrup है, जो कि अगर किसी व्यक्ति को जॉन्डिस हो जाता है, देखा होगा कि किसी को जॉन्डिस हो जाता है जिसे हम पीलिया कहते हैं, तो उस समय डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है Liv 52।
इससे क्या होता है, जो उसका लीवर होता है उसको स्ट्रॉन्ग बनाता है, जिससे उसका लीवर स्ट्रॉन्ग होगा तो डाइजेशन भी बहुत ही अच्छे से होगा। और तो और कभी कभार होता है किसी को भूख नहीं लगती जल्दी, तो अगर उसका लीवर अच्छा होगा ना तो जो मेटाबॉलिज्म होगा ना वो भी बहुत ही अच्छा होगा। तो ये एक तरफ से हमारे इम्प्रूव करता है एपिटाइट को, मतलब भूख भी बढ़ाने में बहुत ही अच्छा सहायता करता है। Liv 52 जो हमारी सिरप है, इसको आप इस्तेमाल कैसे करेंगे? आप दिन में 2 बार या दिन में 3 बार, कभी कभार दिन में 1 बार भी डॉक्टर की सहायता से आप ले सकते हैं। अगर आप दिन में 2 बार लेते हैं तो खाना खाने के बाद ले सकते हो और रात में सोने से पहले ले सकते हो। और अगर डॉक्टर आपको दिन में 3 बार बोलता है तो आप सुबह खाना खाने के बाद और हो सके तो लंच में भी ले सकते हो उसको खाना खाने के बाद, और रात में जब सोने से पहले ले सकते हो। लेकिन डॉक्टर से सलाह करके ही लेना तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।